अस्सलाम वालेकुम everyone,
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to humare vlogs। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अपने घरों पे सेफ होंगे। तो क्या चल रहा है भाई आप लोग की लाइफ में? इधर तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं भाई mattar pulao बन रहा है, क्योंकि कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बनाया जाए क्या बनाया जाए, और दोपहर दोपहर का टाइम था तो अपिया ने बोला मटर रखे हुए हैं फ्रीज़र में, इससे अच्छा है अब मैं ना mattar pulao बना लेती हूँ। खिचड़ी या ताहिरी बनाने से तो बहुत अच्छा है, क्योंकि mattar pulao वाकई प्लेन वाला अच्छा लगता है। खैर अपिया बनाने लगी थी mattar pulao. और आप लोग सुनाइएगा आज के खाने में आप लोगों ने क्या बनाया था, क्योंकि भाई गर्मियों का आगाज़ हो गया है और गर्मियों के खाने स्टार्ट हो जाते हैं, जैसे कि दाल चावल और खिचड़ी वगैरह, ये ये वाली चीज़ें ना स्टार्ट हो जाती हैं वगैरह वगैरह।
बेसनी रोटी वगैरह वगैरह, हाँ वगैरह वगैरह।
और जैसे वो कढ़ी पकौड़ा, ओए होए होए क्या चीज़ें याद आ रही है, तौबा क्या <laughs> mattar pulao देखते देखते कढ़ी पकौड़ा याद आ रहा है। अच्छा खैर ये अपिया ने बना लिया था, जैसे कि बनाते हैं सिंपल तरीके से, कोई इसमें कुछ स्पाइसेस कुछ भी ऐड नहीं किए थे।
कुछ मसाला वगैरह कुछ नहीं ऐड किया था, बहुत सादा वाला जो पुलाव बनता है ना उसकी बात अलग होती है।
हम्म हम्म
सम टाइम कभी कभी होता है मसाला टमाटर वगैरह हरी मिर्ची वगैरह ऐड कर देते हैं, लेकिन हमारे घर में ये प्लेन वाला ज़्यादा खाया जाता है शौक से ना, तो बस हाँ।
हम्म बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं। अच्छा खैर ये पुलाव तो हमारा रेडी हो गया था और उसके बाद भाई हमारी चल रही हैं ज़ोरों शोरों से हमारी रमज़ान की तैयारियां चल रही हैं, क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे टेस्टी फूड विद मारिया पे चल रही हैं रमज़ान की रेसिपीज़। तो के तो फिर अपिया बना रही होती हैं कभी डेली या जैसे भी आप अपिया को टाइम मिल रहा होता है या हाँ
या जब गैस आ रही होती है तभी बन रही होती है रेसिपी, अब वो कोई भी टाइम हो सकता है।
तो खैर ये अपिया ने बनाए थे bread roll, chicken chicken bread roll बनाए थे और इतने कोई मज़ेदार बने थे। और ये आप लोग यकीन नहीं करेंगे, ये सिर्फ आधा पाव चिकन से बना के अपिया ने तैयार किए थे। इतने सारे bread roll बन के तैयार हो गए थे ना, कितने 21 से 22 बने थे, है ना?
बाईस तेईस बने थे और अच्छी क्वांटिटी में बन गए थे।
हाँ।
असल में इसमें चिकन के साथ हमने थोड़ी ब्रेड वगैरह भी ऐड करी थी, तो इसका मिक्सचर तो जो था ना वो ज़्यादा अच्छा, मतलब अच्छी क्वांटिटी में बन गया था और बहुत मज़ेदार बने थे।
हम्म
मतलब आप कह लें एक तरह से बजट फ्रेंडली है। अगर आप आधा पाव चिकन में मतलब इस इतने सारे ब्रेड रोल्स बन जाएंगे तो तो भाई मुझसे बोला क्यों नहीं जा रहा।
<laughs> मतलब अपिया के कहने का मतलब ये था, जैसे कि बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे और इधर भी कमेंट्स आ ही रहे थे कि ना आप लोग कुछ ना बजट फ्रेंडली रेसिपी लेकर आएँ ताकि हमारा बजट ना हिले इस बार रमज़ान में।
हाँ बिल्कुल कर रहे थे।
तो ये वाली इस टाइप की जो रेसिपीज़ हैं ना, क्योंकि जाहिर सी बात है चैनल हम चैनल पे हम हर तरह की रेसिपी डाल रहे होते हैं ना, तो ये वाली जो हाँ
मतलब सारे मिक्स रेसिपीज़ होती हैं उसमें, बजट फ्रेंडली भी होती हैं, कुछ एक्सपेंसिव वाली भी होती हैं, क्योंकि कुछ आप कह लें वक्त की भी डिमांड होती है और कुछ लोगों की डिमांड भी होती है, तो सबकी फरमाइशें पूरी करनी होती है, इसलिए मिक्स होती हैं रेसिपीज़।
एक्सपेंसिव वाली भी होती हैं। हम्म हम्म
तो ये वाली रेसिपीज़ तो खैर बजट फ्रेंडली थी, आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखी है वहाँ पर।
और कंप्लीट रेसिपी आपको मेरे चैनल से ही मिल जाएगी। वैसे मेरे चैनल से कनेक्टेड रहें टेस्टी फूड विद मारिया से, उधर आपको डेली बेसिस पे अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने को मिलेंगी रमज़ान के हवाले से, ताकि आप लोगों को जो भी प्रिपरेशन करनी है, अगर आप इतनी पहले से कर रहे हैं प्रिपरेशन तो आप लोग ईजीली कर सकें।
इंशाल्लाह। हम्म।
उधर से आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे।
जैसे मेक इन फ्रीज़ वाली जो आइटम्स होते हैं वो बहुत, हाँ ये मेक इन फ्रीज़ है, आराम से इसको फ्रीज़ कर सकते हैं, एक महीना तक ये आराम से चल जाएंगे।
ये भी मेक इन फ्रीज़ है,
और फ्रीज़ होने के बाद तो बहुत ही ईजिली ना जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। सॉरी अल्फाज पता नहीं कहाँ भाग रहे हैं। अच्छा खैर ये ना हमारे तैयार हो गए थे। और यही होता है, काफ़ी लोगों का सवाल ये भी होता है कि ना आप लोग जो ये चीज़ें बना रहे होते हैं, जो टेस्टी फूड विद मारिया पे बन रही होती हैं, तो वो कौन खाता है? भाई हम ही खाते हैं। तो उस टाइम पे जैसे अगर कोई स्नैक होता है तो खाने के साथ ऐड कर लिया जाता है, या कोई मील अगर आप ये बना रही हैं तो वो जाहिर सी बात है हम वो मील खा रहे होते हैं और उसका व्लॉग नहीं बना रहे होते। उसकी वजह ये है कि ना हमारी जो बहुत सारी आवाम है ना, कॉपी पेस्ट वाली आवाम, हाँ जो ज़रा Lakeer के Faqeer होते हैं, नहीं नहीं मैं अभी मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, जो Lakeer के Faqeer होते हैं वो बड़े active रहते हैं कि अगर आपने अंडा आज खाया है तो कल वो भी अंडा खा के दिखाएंगे।
जिनके पास दिमाग नहीं होता बेचारों के पास, क्योंकि हाँ। अच्छा, उनके पास मुझे हैरत होती है, चलें आप आइडिया ले रहे हैं, हम भी इधर आइडिया ले रहे होते हैं बहुत सारे चैनल्स वालों से, हम खुद ले रहे होते हैं आइडिया।
<laughs> हम्म
जैसे कि ये मैंने आ, जो अंडों का ये जो बनाया था लबाबदार, तो ये इंडियन रेसिपी है और मैंने बोला मैं एक्सेप्ट करती हूँ इस चीज़ को कि यार ये मैंने इंडियन चैनल्स पे देखा तो मुझे अच्छा लगा, मैंने बना लिया।
लबबदार। हम्म
अब यार उन लोगों के पास बेचारों के पास अल्फाज भी नहीं होते, अल्फाज भी वो हमारे इस्तेमाल कर रहे होते हैं, पता नहीं कैसे लोग होते हैं यार,
हम्म और पता है आजकल मैं बड़े ढीठ किस्म के लोग देख रही हूँ, कसम से आप लोगों को मेरे वर्ड्स अभी बुरे लगेंगे, लेकिन हमें बुरा लगता है इस बात का कि एक हमारी रेसिपी, एक हमारा आइडिया, हमारी क्रिएशन, और उसको आपने जैसे आज अपलोड करी, आजकल जो इतने active हुए हुए हैं ना, जो हमारी कॉपी पेस्ट वाली आवाम है, यूट्यूबर्स, सो कॉल्ड यूट्यूबर्स, अपने आप को मेहनत करने वाले कहते हैं, मैं नहीं मानती, बहुत बुरी बात है।
क्योंकि आप दूसरे का आइडिया ले रहे हैं ना,
इतना मुझे हाँ इतना गुस्सा आ रहा था ना कसम से कि ना हमने जो भी हम आजकल जो वीडियोस डाल रहे हैं ना, हम चेक करते हैं तो अगले दिन, बल्कि आपको कुछ घंटे के बाद वही रेसिपी उनके चैनल पे अपलोड हुई हुई मिलेगी, वही अल्फाज, वही प्रेजेंटेशन, वही हर एक चीज़। मतलब इतने नील बटा चार हो गए हैं, अजीब किस्म के लोग हैं।
तो फिर इधर क्या कर रहे हैं।
हाँ मुझे वाकई में बड़ा गुस्सा आ रहा था। खैर ये तो मैंने अपनी बात कही।
ये तो हमारी चीज़ें चलती रहती हैं खैर, लेकिन आजकल ना लोग बहुत बेहिस हो गए हैं और फिर जब भी इस तरह के लोग कहते हैं,
हाँ मैंने इवन उनको कमेंट करा कि आप थोड़ा तो अपना दिमाग इस्तेमाल कर लेती, अगर इतना ही आपको कॉपी करने का शौक़ था तो फिर आप जाके क्रेडिट भी दे देती या जाके बता देती भाई ये मैंने टेस्टी फूड इन मारिया की रेसिपी यूज़ करी है या उन उनकी रेसिपी से इंस्पायर होके बनाया है, तो इस तरह भी बता देना चाहिए। खैर हाँ खैर
मतलब लोग इतना भी नहीं बोलना ज़रूरी समझते। खैर ये एक अजीब किस्म की बात है हमारे पाकिस्तान में, क्योंकि एक दूसरे को अप्रिशिएट नहीं किया जाता, टांग खींची जाती है, इसलिए हर कोई पीछे ही रहता है और पीछे ही रहेंगे ऐसे लोग।
टांग खींची जाती है। हम्म अच्छा खैर हमारा
खैर हम लोग आए थे इम्तियाज़ सुपरमार्ट और इसलिए आए थे हम लोग क्योंकि हमारे घर में बेसिक सामान था थोड़ा बहुत वो ख़त्म हो गया था। तो अम्मी ने कहा कि यार मैंने हम लोगों का ये था कि यार हम लोग ना अभी जाके जो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं ना जैसे कि हमारे घर में प्याज लहसुन वगैरह ये सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी और बेसिक जो वेजिटेबल्स होती हैं वो भी ख़त्म हो गई थी। तो हम वो लेने के लिए आ गए थे।
तो उसके लिए हम आ गए थे इम्तियाज़ और क्या कहते हैं केचप वगैरह भी ख़त्म हो गया था। ज़ाहिर सी बात है रेसिपीज़ वगैरह बन रही होती हैं तो इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही होती है।
तो उसमें ज़्यादा यूज़ होता है वो। हम्म।
तो ये फटाफट से अपिया और मैं अपिया मैं और निहाल गए थे। और अच्छा हमेशा हमारे साथ ये होता है हम ना गलत टाइम का इंतखाब कर लेते हैं।
यार वो इमरजेंसी में निकलना पड़ता है ना जैसे कि प्याज बिल्कुल ख़त्म थी घर में लहसुन बिल्कुल एंड पे था तो मैंने कहा मैं जा रही हूँ तो एक ही जगह से सारी चीज़ें मिल जाती हैं तो हम ना इम्तियाज़ चले जाते हैं क्योंकि मुझे भी थोड़ा बहुत सामान लेना था अपने लिए।
हाँ। हम्म।
तो जब हम ना इम्तियाज़ के सामने पहुँचे रश देखा तब रियलाइज़ हुई तो स्टार्टिंग की डेट्स चल रही हैं। लेकिन मैंने कहा जोया हम वापस नहीं जाते क्योंकि मोस्टली ऐसा होता है कभी बहुत रश देखते ना तो हम वापस आ जाते हैं। लेकिन हम वापस नहीं आए हम इम्तियाज़ गए वहाँ से आके हमने शॉपिंग करी। क्योंकि अभी जो डेज़ चल रहे हैं ना वो सब लोग Ramzan Groceries कर रहे होंगे इस वक्त ना सबकी क्योंकि स्टार्टिंग के डेज़ चल रहे हैं तो अब बाईस तेईस तारीख को पहला रोज़ा होगा तो हर कोई Ramzan Groceries कर रहा होगा तो इतना तो रश मिलेगा ही मिलेगा किसी भी टाइम पे चले जाओ।
हम्म। मतलब अभी जो टाइम चल रहा है ना वो भले वो सुबह का टाइम हो दोपहर का शाम का या रात का टाइम क्यों ना हो सारी मार्केट्स इतनी फुल चल रही हैं माशाल्लाह से सब ना ज़ोरों शोरों से रमज़ान की तैयारियां कर रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह से।
यार रमज़ान और ईद की भी एक साथ ही चल रही होती है तैयारियाँ ना।
और ना हम्म। ताकि ना पता है ये होता है मोटिव ये होता है अगर इससे पहले जो मतलब इतना रश चल रहा होता है ना ताकि सुकून से ना रमज़ान गुजर जाए ज़्यादा बाहर नहीं निकलना पड़े आराम से आपकी इबादत हो जाए बहुत सुकून के साथ रोज़े गुजर जाए।
क्योंकि इन सब चीज़ों में बहुत टाइम चला जाता है सारा सारा दिन वेस्ट हो जाता है फिर आप नमाज़ नहीं पढ़ पाते दस मसले होते हैं तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए ना पहले से सब लोग यही चाहते हैं कि तैयारी करके रखें।
हाँ।
अब जिसकी जितनी हैसियत है वो उस हिसाब से तैयारी कर रहा होता है तो बड़ा रश था यार। आप मार्केट्स में चली जाएँ आप मार्केट्स के बाहर से गुजर के देखिए आपको अंदाज़ा होगा कि कितनी महंगाई हो गई है क्योंकि पाँव रखने की जगह नहीं मिलेगी आपको इतना रश है मार्केट्स में।
<clears throat> हम्म। <laughs> वैसे सब चीख रहे होते हैं अरे बड़ी महंगाई हो गई है बड़ी महंगाई हो गई है लेकिन पता है हाँ।
नहीं हो गई है हमें पता है हो गई है लेकिन ये कि फिर भी मार्केट्स में अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा रश है आप जाके देखें ज़रा पता चलेगा आपको।
वाकई कदम रखना भी महाल हो जाएगा। अच्छा जी हम आ गए थे घर और हमने अपनी पहले ग्रॉसरी फैलाई और फिर फटाफट से ना समेटना स्टार्ट किया और मैंने हाथ के हाथ ना पता है मैं थक गई थी क्योंकि इतना कोई रश था ना।
फिर उसको समेटना स्टार्ट किया। हम पाँच बजे गए थे और हम आठ बजे के बाद वापस आएंगे वहाँ से ना।
हाँ।
तो अच्छा निहाल था हमारे साथ हम दोनों ही गए थे।
हाँ।
तो इधर ही जोया बैठ के ना चीज़ें इसने ना मतलब केचप की बॉटल में केचप डालना स्टार्ट कर दिया यहीं पर ही बैठ के ना पहले फैलाया फिर समेटना स्टार्ट कर दिया।
जो रिफ़िल करनी होती है ना चीज़ें मैंने वहीं की वहीं करना <laughs> शुरू कर दिया क्योंकि बड़ी थकन हो गई थी। असल में रश इतना था कि ना बहुत सारी जगह ट्रॉली जा भी नहीं सकती थी, फुल हो हुआ हुआ था इम्तियाज़ और ना हम मतलब आगे जा रहे थे, फिर ट्रॉली एक जगह खड़ी करके फिर उसके बाद अपना सामान अपनी ग्रॉसरी कंप्लीट कर रहे थे।
हाँ बहुत ज़्यादा रश है। जाएँ तो ना अर्ली मॉर्निंग जाइएगा, सुबह ही सुबह, तब जाके आप अपनी ग्रॉसरी आसानी से कर सकते हैं। और मुझे बताइएगा किस किस ने अपनी अपनी ग्रॉसरी कर ली है रमज़ान की, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
हम्म।
और कैसा रहा एक्सपीरियंस और कितनी महंगाई हो गई है आपके हिसाब से, मतलब पिछले महीने जो ग्रॉसरी करी थी और इस महीने की ग्रॉसरी में कितना फ़र्क है, मतलब परसेंटेज बता दीजिएगा, मैं अमाउंट नहीं पूछ रही आपसे, परसेंटेज के हिसाब से बता दीजिएगा। अच्छा, ये इतने खूबसूरत से कप हमें लगे थे और ये हमने ले लिए।
हाँ, आपके हिसाब से।
ये कप नहीं, छोटी छोटी सी मटकियाँ टाइप की हांडी टाइप का इसका शेप है।
नहीं, हांडियाँ हैं ये बेसिकली और ये इतने कोई खूबसूरत लगे, इतने मतलब ना दिल पे लग गए थे अपिया और मेरे और फटाफट से हमने इसको ले लिया था और ये हमें मिला था कप, ये mug था थ्री hundred हाँ।
Three hundred something, three hundred ten rupees इस तरह से कुछ था ना। तो खैर अच्छा, घर पे आ गए थे, सामान वगैरह समेटा। अम्मी ने चिकन का सालन बनाया था, थोड़ा पतला सा बनाया था क्योंकि अम्मी को टुकड़े करके खाना था ना, इस वजह से, मतलब रोटी चूर के खाना था।
हम्म।
और ये था दोपहर का पुलाव, तो हम लोगों ने दोपहर का पुलाव और ये चिकन का जो थोड़ा बहुत सालन था ना वो हमने इसी के ऊपर डाल के उसको एंजॉय किया था रात के टाइम पे। और ये हमारा खाना था।
हम्म। ये हमारा खाना था और अच्छा लगता है वैसे पुलाव ना किसी भी टाइम का हो तो राइस हाँ ख़ास तौर पे राइस।
पुलाव नहीं, राइस किसी भी टाइम के हो, राइस।
अच्छा ठंडे में ना थोड़ा सा मैं उकता जाती हूँ मतलब वो उकताना नहीं वो होता है कि यार गर्म हो जाते तो फिर बेहतर था लेकिन ना ऐसी रूम टेम्परेचर में तो मैं ऐसी ही खा लेती हूँ कोई से भी राइस हो।
वैसे ना मुझे बताइएगा अभी आप लोगों की तरफ गैस की क्या टाइमिंग है। मैं बताऊँ, हमारे घर पे नौ बजे के बाद गैस चली जाती है, मतलब रात को नौ बजे के बाद सारा दिन अल्हम्दुलिल्लाह होती है गैस ना, लेकिन कभी कभी नहीं भी होती है।
हम्म।
हाँ ऐसा भी होता है, बीच में कोई कोई दिन होता है सारा दिन गैस नहीं होती है।
हम्म ऐसा हो रहा है हो रहा है। जैसे आ, मेरे ख्याल से पिछले हफ्ते हुआ था संडे वाले दिन पूरा दिन गैस नहीं थी पूरा दिन और हम इतना परेशान हुए थे कि इवन चाय बनाने के लिए भी बड़ी परेशानी हो गई थी।
हाँ संडे वाले दिन गैस नहीं थी।
और अभी कुछ लोग एडवाइस देंगे भाई सिलेंडर लगा लें। नहीं यार प्लीज़ सिलेंडर अभी नहीं लगा सकते।
सिलेंडर से हमें डर लगता है। हमारे पास हॉट प्लेट है, हम उसके ऊपर बना लेते हैं, एनेक्स की है। इसके अलावा हमारे पास वो है केटल है कि उसमें भी चाय बन जाती है। खैर तो वो तो गुजारा तो हो जाता है, लेकिन ये कि ना जो गैस की बात है ना वो वाली बात नहीं होती।
हम्म वो तो हो जाता है।
जैसे कि इसके ऊपर अगर हम कुछ पकाना मतलब पकाना चाहें तो ना हमें बहुत टाइम लग जाएगा, कुछ एक डेढ़ घंटा।
हम्म।
वही काम ना गैस के ऊपर हो जाएगा तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट में, उस पर लगेगा हमें एक डेढ़ घंटा। तो ना उससे गोफ्त आने लगती है बहुत ज़्यादा।
अच्छा वैसे हम हाँ वैसे हम आज हमने बहुत सारी बातें की हैं आप लोगों से क्योंकि ना पता है एक दिन का भी गैप आ जाता है ना तो हम मिस करने लग जाते हैं कि हमें vlogs बनाने या vlogs अपलोड करने हैं और इस तरह से ज़ाहिर सी बातें मसरूफ़ होते हैं तो कभी कभार तो गैप आ ही जाता है।
वाकई वाकई। और कभी तबीयत नहीं सही होती, जैसे कि आजकल मौसम बड़ा ख़राब चल रहा है, तो ज़रा अपना ख्याल रखिएगा, अपने गले का ख़राब गले का ख्याल रखिएगा, मेरा गला ख़राब हुआ हुआ है।
हम्म। गले का ख्याल रखिएगा। <laughs> और अभी आप देख रहे हैं कि आप ये गले की बात कर रही है और हम फिर कुछ ठंडा ठंडा सा बना रहे हैं।
हाँ। यार गर्मियों का आगाज़ हो चुका है और दिल चाह रहा था कुछ ठंडा ठंडा पीने का।
जी बिल्कुल, मज़ेदार सा ठंडा ठंडा पीने का।
हम्म और ये कप लाए थे इनको यूज़ करने का।
हाँ, बहुत दिल चाह रहा था इन कप को यूज़ करने का। मैंने अपिया से पूछा, अपिया मैं कॉफ़ी बना लूँ? अपिया ने बोला नहीं, गरम कुछ नहीं पीना, मुझे कुछ ठंडा ठंडा चाहिए। तो मैंने बोला चलो मैं तुम्हें ना ज़रा नकली वाला <laughs> मिल्क शेक बना के देती हूँ और मैंगो मिल्क शेक।
मैंगो मिल्क शेक।
और
वैसे ये ना रमज़ान में बड़ा काम आने वाला है, क्योंकि इस बार रमज़ान में आपको आम तो मिलेंगे नहीं और मार्केट में ना ही ऑरेंजेस मिलेंगे।
बिल्कुल हम्म
अगर ऑरेंजेस मिल भी गए तो वो जायके से वैसे ही उतर गए, दिल भी नहीं चाह रहा है खाने का, वैसे वाले मिलेंगे। तो ना ये है माज़ा जूस और इसको हम दूध के साथ मिक्स करते हैं तो आपको एक मैंगो का ना थोड़ा सा एक आप कह लें टच आ जाता है।
टच आ जाता है।
मैंगो मिल्क शेक की खैर बात अलग होती है, लेकिन ये कि आप कह लें नकली वाला मिल्क शेक हैगा।
नहीं नहीं, ये वो वाला मिल जाएगा जैसे आप वो पी रहे होते हैं ना, पाकोला का जो पैकेट वाला होता है ना, है ना, उस टाइप का ये बन के तैयार होता है।
हाँ उस टाइप का, उस टाइप का।
और घर में आप बनाएं, ज़्यादा क्वांटिटी बन जाती है क्योंकि उसमें आपने बर्फ़ ऐड की है, वो थोड़ा सा पानी भी रिलीज़ करेगी तो उसकी क्वांटिटी डबल हो जाएगी।
<laughs> अच्छा ये हम ना रमज़ान में भी बनाते हैं इस तरह से, सम टाइम कभी कभी बनाते हैं।
हाँ।
माज़ा की ये दो लीटर की बॉटल्स होती हैं, वो ये वाली ले आते हैं हम लोग, और इससे ना हम मतलब दो दिन आराम से ही चल जाती है हमारी, है ना, क्योंकि अच्छी क्वांटिटी में होती है।
हम्म बहुत मज़ेदार ये मिल्क शेक बन के तैयार होता है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और और ये ज़रूर बताइएगा ये हमारे मग्स आपको कैसे लगे। मुझे तो इतने पसंद आए कि बस।
और अगर आप लोगों को पसंद आए तो जाके ख़रीद लीजिए, क्योंकि बहुत कम क्वांटिटी में रखे हुए थे।
हाँ वाकई में बहुत कम क्वांटिटी में था। और बस इसी के साथ कर देंगे आज के व्लॉग को एंड। आप लोगों ने बताना आज का व्लॉग कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ साथ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक करना नहीं भूलेगा। हम दोनों को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.
Thank you for watching.
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।